सुरी शिवाय नमस्तु ब्याम हर हर महादीव कैसे हैं आप सब देखिए हम सभी जानते हैं कि कल शुकरुवार का दिन है और कल आसार मास की मासिक शिवरात्री है यानि कि शुकरुवार के दिन मासिक शिवरात्री देखिए शिवरात्री जो होती है वो भगवान शिव को समर् और शुक्रुवार की मासिक शिवरात्री के आपको मात्र चार उपाय आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, जो भी उपाय आपको लगता है आप कर सकते हैं, शुक्रुवार का दिन विशेश कर शुक्र ग्रह को मजबूत करने के लिए होता है, और शुक्र ग्र जीवन में धन संपदा वेभाव एश्वरी किरती की प्राप्ति कराते हैं जिसका भी शुक्र ग्रह मजबूत होता है उसके जीवन में कभी भी धन संपदा की कमी नहीं होती है इसलिए शुक्रवार का दिन विशेश शुक्र ग्रह को मजबूत करने के लिए होता है जो हमारे जीवन में सुक शांती देते हैं एश्वरी की प्राप्ति कराता है। इसलिए हर व्यक्ती के जीवन में उसे शुक्र को मजबूत करना बहुत जरूरी होता है। ताकि उसका जीवन भी सुखमे बीते। तो आज का यह जो वीडियो है पूरा बहुत ही खास होने वाला है विशेशकर शुक्र ग्रह को मजबूत करने के लिए होगा धन की प्राप्ति करने के लिए होगा और बहुत ही आसान से यह उपाय होने वाला है मात्र इस वीडियो के माध्यम से हम आपको चार महा उपाय बताएंगे जो की आपको विशेशकर शुकरवार के दिन करना है बहुत ही आसान से उपाय हैं इसलिए इस वीडियो को अंति तक जरू देखना तकि आपका जीवन में सुक सम्रद्दी से भर जाए पुझ्जी गुरुदेव की ही कता सुन करके समझ करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शिव के यदि आप सच्चे भकते हैं तो चैनल को जरू सब्सक्रेब करें देखे चार जो उपाय हैं विशेश कर सबसे पहला जो उपाय होगा वो शुक्र ग्रह को मजबूत करने के लिए होगा दूसरा जो उपाय होगा वो होगा हरी लाइची का जो कि धन संपदा को बढ़ाता है तीसरा उपाय लंबी बाती का दीपक जो कि सुक सम्रद्धी बढ़ाता है और चोथा उपाय विशेश कर जिन लोगों के जीवन में कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है धन संबंदित परिशन या बहुत जादा है तो वो चोथा उपाय कर सकते हैं बहुत ही आसान से यह उपाय होने वाला है देखिए सबसे पहला उपाय यदि आपको ऐसा लगता है कि आपका जो शुकरग्र है वो कमजोर का है आपने कहीं जगा कुंडली दिखा रखी है और आपका जो शुक्र है वो मृत का है नीच का है तो आपको ये उपाय ज़रू करना चीए विशेशकर शुक्रग्रा को मजबूत करने के लिए यदि आपका शुक्रग्रा पहले से ही मजबूत है तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं देखे करना क्या है मात्र एक बेल पत्र लेना है अब देखो बेल पत्र खंडित तो लेना ही नहीं है अगर बेल पत्र नहीं मिल पाता है तो भगवान शिव के उपर चड़े हुए बेल पत्र का आप उप्योग कर सकते हैं शुद्य जल डाल करके मात्र एक बेल पत्र लेना है और उसके साथ में आपको ग्यारा चावल के दाने लेना है आगे आपको मासम में चावल के दाने खंडित नहीं होने चाहिए ठीके और साथ में तामबे के पात्री के अंदर जल लेना है मात्र ये तीन चीज लेना है बेल पत्र, तामबे के पात्र के अंदर जल और ग्यारा चावल के दाने ये ले जाना है आपको भगवान शीव के मंदिर में अब ये जो उपाय है विशेश कर पुझी गुरुदेव के अनुसार प्रदोश काल के समय ही आपको करना है अब प्रदोश काल सूर्यास्त से पहले शुरू हो जाता है और सूर्यास्त के बात तक रहता है यानि कि ये देड़ घंटे का जो समय है इस समय में अगर आप ये उपाय करते हैं तो सर्वोत्म होता है क्या करना है भगवान शीव के मंदिर में आपको जाना है अब जो तामबे का पात्र है जिसके अंदर जल है उसके अंदर आपको ग्यारा चावल के दाने डालना है और ये चावल के दाने खंडित नहीं होना चीए ठीक है ग्यारा चावल के दाने आपको जल के पात्र के अं मंत्र मिल जाएगा इस मंत्र का जापकर ना 17 Premiere इसे प्रकार से 11 बार मंत्र का जापकर ना यहाराहँ चावल के डाने आपको जल्के पाऀत के अंदर आपको डाल देना है देखें अब इस उपए को समझना है आपका जो सीधा हात है हतेली है हतेली के उपपर आप जो एक बेल पत्र लेकर काये है वो बेल पत्र आपको रख देना है अब देखो कैसे रखोगे खरदूरा वाला जो हिस्सा होगा आपके हाथ पर इस पर्श होना चीए ठीक है चिकनावाला साइड उपर होना चीए बेलपत्र का अब इसी के उपर ये ताम्वे का पातर रखना जिसके इनदर जल है और जिसके अदर आपने 11 चावल के दाने डाले हैं अब यह जो हाथ है इसी हाथ से आपको जीखो नीचे ब महादेव ठीक है जिस प्रकार से आप ने ये अर्पित कर दिया अब दू के पात्र चावल है वह आप निकाल करके भगवान शीवलिंग पर लग रखना है और जो दो पर को सग Sahby Ha 되지 ना चाया दिना चाहिए और जो डंडी का हिस्सा होगा वो जलाधारी की तरफ होना चाहिए आगे आपको बास अज में हाथ में रखाता है तो खरदूरा वाला हिस्सा आपके हाथ पर इस पर्श हो रहा था लेकिन आपने माता शोक सुंदरी वाले इस्थान पर रखा है जो कि आपके शुक्र ग्रह को मजबुत करता है तो ये हो गया पहला उपाए बहुत ही आसान सा उपाए है धन संबनेत परिशानियों को दूर करने के लिए अब दूसरा उपाए आपको क्या करना है मातर एक हरी इलाइची लेना है और एक इस चिल के पात्रि के अंदर दो चमच गच्चा दूट डालना और शुद्द जल मिला देना और साथ में आपको तामबे के पात्रि के अंदर जल लेना है तीगे ये तीनों चीज ले करके भगवान शीव के मंदिर में आपको जाना है शुक्रवार के दिन तेकि शुक्रवार का दिन होता है देवी को समर्पित और हरी इलाइची जो होए माता लक्षमी को बहुत प्रिय है और हरी इलाइची धन को खीचने का काम करती है तो आपको क्या करना है ये एक हरी इलाइची आपको साबूत हरी इलाइच यह आपको भगवान शीव के शीवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है आप जिसे ही अर्पित करेंगे उसके बाद इसी हरी इलाइची के उपर एक लोटा कच्चा दूद जो आप लेकर क्या है कच्चा दूद और जल द्यानेकना दो चमबच कच्चा दूद मिलाना जीवन की धन संबंदित परिशानिया दूर होना शुरू हो जाती है तो यह भी शुब तीथी पर अगर आप करते हैं तो सर्वोतम होता है अंत में एक लोटा जल भगवान शीव के शीवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है ज्यानकना हरी लाइची आपके जीवन में धन संपदा ही बढ़ाती है यदि आप भगवान शीव के शीवलिंग पर अर्पित करते हैं तो यह दूसरा उपाय भी आप कल कर सकते हैं शुक्रवार के दिन देगे तीसरा उपाय आपको करना है आपको क्या करना है एक दीपक तयार करना है दीपक आप आटिका भी ले सकते है या तो आप माटी का दीपक भी ले सकते हैं लंबी बाती का प्रयोक करना है लाल रंग की बाती आपको उसके अंदर लगाना है शुद घी उसके अंदर भरना है और ये दीपक, लंबी बाती का ये दीपक आपको बेल पत्र के पेड के नीचे आपको अर्पित करके आजाना है मुख जो होगा वो तरदिशा की तरफ होना चीए इस प्रकार से ये दीपक लगाने से घर के क्लेश दूर होते हैं सुक सम्रद्धी बढ़ती है वेभव बढ़ता है तो इस प्रकार सी ये तीसरा उपाय आप कर सकते हैं ये उपाय भी विशि समपदा की कामना करते हुए आप ये उपाय कर सकते हैं मात्र एक कमल गट्टा लेना है देखिए कमल गट्टा ये आपके पास नहीं है तो पूजन सामगरी वाली दुकान पर आसानी से मिल जाता है कमल गट्टा आपको एक रुपे या दो रुपे में आपको कमल गट्टा म लेना है और आपको भगवान शीव के मंदिर में जाना है शुक्रवार की दिन सुबह से लेकर के रातरि तक जब आपकी इंच आओ तब यह उपाय än कर सकते हैं ज़से भूरे मिश्रिवलिंग यह आपको भगवान शीविवलिंग पर अर्पित कर होती हैं आपके जीवन में धन के स्टोत्र खुलते हैं यह उपाइभी आप कर सकते हैं और अंत में जो कमलगट पने निकाला था उय得 आपको भगवान-े शीर si लि rulers पर आपको